पड़ोसी मुल्क pakistan, जहां पर राजनीतिक संकट गहराया हुआ था, किसी को नहीं पता था कि आखिर प्रधानमंत्री कौन बनेगा। बहुत जोड़ तोड़ की कोशिश की गई, मान मनोबल की कोशिश की गई, ये कोशिश की गई कि किसी भी तरीके से कोई तो प्रधानमंत्री बन जाए। हालांकि सबसे बड़ी पार्टी के तौर पर देखा जाए तो इमरान खान के वो नेता जो ये कोशिश कर रहे थे कि निर्दलीय तौर पर जो है वो उम्मीदवार के तौर पर उतरे, सबसे ज्यादा जो है वही जीते थे। लेकिन बावजूद इसके क्योंकि इमरान खान जेल में हैं तो वो प्रधानमंत्री नहीं बन सके। अब इन सबके बीच में शहबाज शरीफ जो प्रधानमंत्री बन चुके हैं, उन्होंने दूसरी बार प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ ली। और शहबाज शरीफ एक ऐसे नेता हैं pakistan के जिन्होंने दूसरी बार प्रधानमंत्री के तौर पर शपथ ली है। लेकिन जब पीएम के तौर पर शहबाज शरीफ ने शपथ ली तो भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्विटर के जरिए शहबाज शरीफ को बधाई दी। उन्होंने लिखा कि pakistan के प्रधानमंत्री बनने पर शहबाज शरीफ को हार्दिक शुभकामनाएं। हालांकि एक लाइन का ये ट्वीट जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से किया गया वो एक बात साफ तौर पर बताता है कि देखिए, एक पड़ोसी मुल्क होने के नाते मैं आपको बधाई तो दे रहा हूं, लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा कि जिस तरीके से टेररिज्म के खिलाफ, आतंकवाद के खिलाफ भारत का कड़ा रुख है वो हमेशा रहेगा, क्योंकि ये वही pakistan है जो आतंक को पालता है, पोसता है और इसको लेकर भारत हमेशा से कड़ी निंदा करता हुआ है। भारत ने हमेशा एक बात क्लियर की है कि आतंकवाद और बातचीत एक साथ नहीं की जा सकती है। अंतर्राष्ट्रीय मंच पर भी जो है pakistan को कई बार इस चीज़ को लेकर फटकार लगाई जा चुकी है कि पा-, pakistan जो है उन आतंकियों को पालता है, अपने घर में पनाह देता है, साथ ही उन्हें पैसों की ज़रूरत होती है तो फंडिंग भी की जाती है। तमाम कोशिशें pakistan की तरफ से की जाती हैं और वही pakistan जो है वहां पर राजनीतिक संकट गहरा गया था। लेकिन इन सब के बीच में अब शहबाज शरीफ की सरकार तो बन गई, लेकिन विपक्ष जो है वो अब लगातार हमलावर है। अगर हम बात करें गौहर खान की, देखिए गौहर खान कौन है? गौहर खान इमरान खान के बहुत करीबी कहे जाते हैं और अब पूरी तरीके से पार्टी की जिम्मेदारी जो है वो गौहर खान के ऊपर आ गई है कि लोगों को इकट्ठा करके किस तरीके से रखा जाए। संसद का सत्र चल रहा है pakistan में और गौहर खान ने इसी दौरान जो है एक बार फिर से सरकार को घेरने की कोशिश की। सरकार को घेरने की कोशिश के दौरान इंडिया की तारीफ करते हुए नजर आए। उनका पूरा बयान मैं आपको बताती हूँ। देखिए, उन्होंने कहा कि मैं आपको इंडिया की मिसाइल देता हूँ। 1971 में भारत की जनसंख्या चौवन करोड़ थी और आज 140 करोड़ है। भारत में लोकसभा की सीटें जितनी 1971 में थी, आज 140 करोड़ की आबादी होने पर भी उतनी ही सीटें हैं। इंडिया ने सीटें नहीं बढ़ाई। उन्होंने ये भी कहा कि हमें अपनी जनता का पैसा बचाना है। सीटें बढ़ाने और ओहदे बांटने पर उन्होंने ध्यान कभी नहीं दिया। आज भी 140 करोड़ लोग उन्हीं सीटों पर हैं। अगर ओहदे बांटने हो, अपने लोगों को एडजस्ट ना करना हो तो डेमोक्रेसी आगे बढ़ती है, लेकिन अगर फायदा पहुंचाने की सियासत होगी तो हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं। यानी कि देखिए, ये आरोप जो है शहबाज शरीफ के ऊपर लगाया जा रहा है कि जरूरत नहीं थी, बावजूद इसके विभागों को एक्सपेंड किया गया और अपने लोगों को जो है रखा गया। अब शहबाज शरीफ के ऊपर इस बात का भी आरोप लग रहा है कि देखिए, आपको जो है इंडिया से इस बात की सीख लेनी चाहिए कि आखिर लोकतंत्र किस तरीके से बचाना है, एक, एक लोकतांत्रिक व्यवस्था जो है वो क्या कुछ होती है। हालांकि शहबाज शरीफ की तरफ से जो है सरकार की तरफ से इस तमाम मंत्री जो हैं वो जवाब देते हुए नजर आए, लेकिन इन सबके बीच में देखिए वो pakistan जो आतंकियों को पालता है, पोसता है, अब उसी pakistan की बुराई pakistan के लोग करते हुए नजर आ रहे हैं।